अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू paradise kitchen. आज मैं आपके साथ एक बहुत ही हेल्दी जूस की रेसिपी शेयर करूंगी। अगर इस जूस को खून बनाने की मशीन कहा जाए तो कुछ गलत ना होगा, क्योंकि इस जूस के फ़ायदे ही इतने हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है एक Medium size का चुकंदर, जिसको beetroot भी कहते हैं। दो टमाटर लिया है। कोशिश कीजिए कि टमाटर लाल और पतले छिलके का लें, क्योंकि इसमें जूस ज़्यादा होता है। दो aavla लिया है और तीन गाजर लिया है। गाजर भी कोशिश कीजिए छोटी छोटी लें, क्योंकि इसमें भी जूस ज़्यादा होता है। एक मुट्ठी फ्रेश पुदीना लिया है। सबको हमने अच्छे से धोकर काट लिया है। तो आप इसे सब्ज़ी का नाम दें या फल का नाम दें, दोनों ही ठीक है। तो अगर आपके पास जूसर नहीं है तो कोई बात नहीं, हम एक ग्राइंडर जार लेंगे। बस जार थोड़ा बड़ा होना चाहिए। आप चाहें तो इसको एक साथ पीस लें, लेकिन हम आधा आधा डालेंगे। थोड़ा सा वन फोर्थ के करीब पानी डालेंगे और पीस लेंगे। पानी सिर्फ सपोर्ट के लिए डालेंगे। अब एक साफ पैन के ऊपर एक बड़ी छन्नी रखेंगे। इसको हमने दो बार में पीसा है ताकि जूस अच्छे से निकल आए। और इस तरह से एक बड़े चम्मच की मदद से दबा दबा कर जूस निकालेंगे। आप इसको एक साफ कपड़े में रखकर निचोड़ कर भी निकाल सकते हैं, लेकिन सबसे पहली बात कि जूस बनाने से पहले हमें अपने हाथों को बहुत अच्छे से धो लेना है। इस जूस के कितने फ़ायदे हैं थोड़ा सा बताती चलूँ। इसमें जो चुकंदर है वो वेट लॉस में मदद करता है, ब्रेन की हेल्थ के लिए अच्छा है, ब्लड प्रेशर को कम करता है, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर है जो एजिंग के प्रोसेस को स्लो करता है और सबसे ज़्यादा एनीमिया के जो पेशेंट हैं उनके लिए तो बेस्ट है। गाजर यानी कि carrot, इसमें एंटीऑक्सीडेंट इतनी ज़्यादा मात्रा में होता है कि कैंसर को ग्रो होने से रोकता है, आँखों के लिए बेस्ट है, वेट लॉस में मदद करता है, इम्यूनिटी को बढ़ाता है और हार्ट अटैक के ख़तरे को कम करता है। टमाटर में बीटा कैरोटीन होता है जो आँखों के लिए फ़ायदेमंद है, फॉलिक एसिड है जो खून को बढ़ाता है, कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है। तो टमाटर का इस्तेमाल कीजिए, वेट लॉस कीजिए और अपने हार्ट को बचाइए। आंवले में सबसे ज़्यादा विटामिन सी होता है जो हमारी इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है और हमें बीमारियों से बचाता है। फैट बहुत कम होता है, स्पेशली हार्ट के लिए फ़ायदेमंद है। स्किन, बाल, आँख और पेट की कई बीमारियों को दूर करता है। पुदीना डाइजेशन में मदद करता है। इसके बराबर इस्तेमाल से रंग साफ होता है, बालों के लिए भी फ़ायदेमंद है।
तो देखिए, सबको हमने बहुत अच्छे से निचोड़ कर juice निकाल लिया है। अब इसमें कुछ नहीं है। आप इसको पौधों में डाल सकते हैं, ये खाद का काम करेगा। सर्विंग गिलास में वन फोर टीस्पून सोंठ का पाउडर डालेंगे। अगर आपके पास सोंठ का पाउडर ना हो तो एक टुकड़ा अदरक का सबके साथ पीस लीजिएगा। वन फोर टीस्पून काला नमक डालेंगे। आप चाहें तो काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने बच्चों के लिए बनाया है इसलिए नहीं डाला। तो इस एक गिलास में तकरीबन 250 ml के करीब juice आता है। तो आप देख सकते हैं मेरे दोनों गिलास भर गए हैं। तो अभी सर्दियों का मौसम है और ये सारी चीज़ें बहुत आसानी से और बहुत कम कीमत पर मार्केट में अवेलेबल हैं। और बनाने में तो ना कोई टाइम लगता है और ना मेहनत, मुश्किल से 10 या 15 मिनट में बन जाता है। तो ये juice बच्चे, बड़े, बूढ़े, घर के हर एक के लिए फ़ायदेमंद है। प्रेग्नेंट लेडीज़ के अंदर अक्सर हीमोग्लोबिन बहुत कम हो जाता है, तो अगर इसका एक महीना लगातार इस्तेमाल करें उनका खून बढ़ जाएगा। इस्तेमाल से पहले और इस्तेमाल के बाद चेक करा के देख सकती हैं। अगर बुज़ुर्गों के लिए बना रहे हो तो हल्का सा गर्म करके दें। गर्म करने का तरीका ये है कि पैन को गैस पर रख दें। जब पैन गर्म हो जाए तो गैस बंद कर दें और juice डाल दें। juice डालने के बाद गैस का फ्लेम ऑन नहीं करना है। ये juice गर्म करने का सबसे अच्छा तरीका है। तो क्यों ना सर्दियों का ये बहुत ख़ास तोहफ़ा जो कुदरत ने हमारे लिए बनाया है उसको इस्तेमाल करें और बहुत सी बीमारियों से दूर रहें और डॉक्टर के बहुत सारे पैसे बचाएं। आई होप कि वीडियो अच्छा लगा होगा। तो अपने अजीज़ों और दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। वीडियो को पहली बार विज़िट कर रहे हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।